जी हाँ नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे डाक विभाग भर्ती 2024 के बारे में। यहाँ पे बम्पर वैकेंसी निकली हुई है डाक विभाग में चालीस हज़ार से ज़्यादा पदों पे ये वैकेंसी एक तरीके से सीधी भर्ती है, कोई एग्जामिनेशन नहीं होगा। बत्तीस हज़ार वैकेंसीज ऐसी है जहाँ पे कोई एग्जामिनेशन नहीं लिया जाएगा आपका। Sorting assistant, postal assistant, mail guard, इसके अलावा एमटीएस वाली वैकेंसी, साथ ही साथ पोस्ट मास्टर वाली जो वैकेंसी है आठ हज़ार के आसपास पद है उसमें, उसका यहाँ पे एग्जामिनेशन होगा, खाली एक पेपर होगा, सौ क्वेश्चन सौ नंबर का। कैसे पैटर्न रहेगा वो भी मैं आपको बता दूंगा। फिलहाल यहाँ पे ये जो वैकेंसी है बम्पर वैकेंसी निकली हुई है 2024 में जीडीएस ऑनलाइन इंगेजमेंट करके डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट की तरफ से, यानी कि ministry of communication government of India की तरफ से यहाँ पे ये वैकेंसी एक तरीके से पोस्ट ऑफिस डिपार्टमेंट की, जो कि पिछले साल भी आपकी निकली थी, इस बार वापस से निकली है। कट ऑफ कितनी की रहती है, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होता है। तीन तरह की यहाँ पे मेरिट लिस्ट प्रोवाइड की जाती है, यानी कि निकाली जाती है। फर्स्ट लिस्ट आती है, फिर सेकंड लिस्ट भी आ जाती है और कई बार थर्ड लिस्ट भी निकल जाती है। सिलेक्शन यहाँ पे मिनिमम चालीस पचास परसेंट वालों का हो जाता है। एस सी एस टी कैटेगरी की अगर मैं बात करूँ तो जनरल वालों में आराम से साठ सत्तर के आसपास आपका सिलेक्शन हो जाएगा अगर आपने टेंथ ट्वेल्थ में यहाँ पे इतने मार्क्स ला रखे हैं तो। पूरी डिटेल डिस्कशन करेंगे, सभी स्टेट वाइज ये लिस्ट निकाली हुई है और इसके अलावा नोटिफिकेशन भी आप ऑनलाइन ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हो। इसका ध्यान रखना, महिला और पुरुष अभ्यर्थी दोनों ही यहाँ पे इसमें आवेदन कर सकते हैं। अगर आपने रिसेंट में ट्वेल्थ क्लास पास की है या फिर अगर आप बारहवीं क्लास में हो, आपका रिजल्ट अवेटेड है, रिजल्ट आया नहीं है, तो भी आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हो। टेंथ क्लास वाला इसमें एमटीएस में आवेदन कर सकता है। पूरा डिटेल नोटिफिकेशन आपके साथ में डिस्कस करेंगे, शुरू से लेके एंड तक ये वीडियो देखना। स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा एक से लेके तेईस तक जितने भी स्टेट्स है उन पे आपको क्लिक करना है। नियर बाई जिस भी जोन से आप बिलोंग करते हो वहां पे जाके आपको अप्लाई करना रहेगा। ये प्रोसेस रहेगा आपका, ये ध्यान रखना। आप पूरा डिटेल डिस्कशन करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे भारतीय डाक विभाग में जो निकली हुई वैकेंसी चालीस हजार पाँच सौ तिरासी पदों पर ये वैकेंसी है और ये वैकेंसी यहाँ पे पोस्ट मास्टर की वैकेंसी भी इसमें आठ हजार पाँच सौ इकहत्तर ऐड की गई है। साथ ही साथ यहाँ पे आप देख सकते हो जो वैकेंसी बम्पर निकली हुई है वो यहाँ पे बत्तीस हज़ार के करीब वैकेंसीज है पोस्टमैन की, यानी कि एक तरीके से जो मल्टीटास्किंग स्टाफ है उसको भी यहाँ पे पोस्टमैन में जो यहाँ पे पहले निकली हुई थी sorting assistant, postal assistant, mail guard की, उसी में ऐड करके यहाँ पे इसको बत्तीस हज़ार प्लस आठ हज़ार पोस्ट मास्टर वाली वैकेंसी, टोटल मिला के चालीस हज़ार पाँच सौ तिरासी ऑल ओवर इंडिया सभी स्टेट में ये निकली हुई है महिला और पुरुष अभ्यर्थियों के लिए। सभी जोनल एरियाज़ की लिस्ट मैंने पहले आपको बता दी है, उसमें यहाँ पे ये जो ऐड किए गए हैं पद वो यहाँ पे पोस्ट मास्टर के बढ़ाए गए हैं, ये आप ध्यान रखना। इसके अलावा शैक्षणिक योग्यता टेंथ ट्वेल्थ क्लास पास रखी गई है, अठारह से चालीस साल के बीच में अगर आप आते हो आप आवेदन कर सकते हो। जो सैलरी रहती है वो अच्छी खासी इसमें सैलरी दी जाती है। जो डेट्स रहेगी इसकी वो पच्चीस पाँच दो हज़ार से स्टार्ट होकर तीस छः दो हज़ार चौबीस तक चलेगी। तो मई महीने की ये वैकेंसी है, मई के मिड में या उसके लास्ट वीक में ये आपको दिख जाएगी। ऑनलाइन फॉर्म आप आवेदन कर सकते हो, कैसे अप्लाई करना है, सारा सब कुछ क्राइटेरिया कैसे फुलफिल रहेगा। तीस जून से पहले आपको आवेदन करना रहेगा। बम्पर वैकेंसी ये निकलने वाली है, ध्यान रखना पोस्ट ऑफिस डिपार्टमेंट में। तो ये वैकेंसी मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। यहाँ पे इसमें पोस्ट मास्टर वाली जो वैकेंसी है उसके लिए एग्जामिनेशन टेंटेटिव है, खाली एक ही पेपर होगा। इसके अलावा इन पदों पर मेरिट बेस्ड सिलेक्शन है। टेंथ में मल्टीटास्किंग स्टाफ के आधार पर, मतलब एक तरीके से टेंथ के आधार पर एमटीएस की जो पोस्ट है वो फुलफिल की जाएगी। वहीं पोस्टमैन मेल गार्ड की ट्वेल्थ में अंकों के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। ये आप ध्यान रखना छोटा सा यहाँ पे ये चेंजेस किया गया है एमटीएस के लिए और पोस्ट ऑफिस डिपार्टमेंट में पोस्टमैन या पोस्टिंग शॉर्टिंग असिस्टेंट की पोस्ट के लिए। पूरी डिटेल नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहाँ पे भी जाके आप चेक कर सकते हो। धन्यवाद।